हेलो फ्रेंड्स, आज मैं गेहूं के आटे की बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगी। बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, इजी है, क्विक है, बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। दो चम्मच तेल में आप इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं। आप इसे सुबह के नाश्ते में या फिर बच्चों के लंच बॉक्स के लिए भी दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, देर नहीं करेंगे, रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Desi Kitchen में और मैं हूँ ममता। इस रेसिपी को बनाने के लिए एक यहाँ पे बड़ा सा बाउल लिया है मैंने। एक कप मैंने यहाँ पे भरकर गेहूं का आटा लिया है और उसके बाद हम इसमें दो चम्मच सूजी ऐड कर देंगे। तो फ्रेंड्स, सूजी आप कोई भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं और नॉर्मल आटा लिया है जो हम रोटी पराठे वगैरह बनाते हैं, बस वही आटा है। स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर देंगे। थोड़े से इसमें मसाले ऐड करेंगे जिसमें हम कुटी हुई काली मिर्च का पाउडर है वन फोर्थ चम्मच वो ऐड कर देंगे। एक चम्मच चिली फ्लेक्स ऐड कर दिया है मैंने और उसके बाद यहाँ पे आधा चम्मच गरम मसाला ऐड कर देंगे। वन फोर्थ चम्मच चाट मसाला मैंने इसमें यूज़ किया है। वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे। साथ ही मैं यहाँ पे थोड़ा थोड़ा पानी डालकर यहाँ पे इसे एक घोल बनाकर तैयार करूँगी। तो हमें एक साथ इसमें पानी बिल्कुल नहीं ऐड करना है, थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे और यहाँ पे घोल बनाकर तैयार करेंगे। हमें इसमें थोड़ा थोड़ा पानी करके ही यूज़ करना है ताकि इसमें गुठलियाँ, लम्स बिल्कुल भी ना बने। और इसी तरह से डालकर इसे हम मिक्स करते जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने एक कप पानी का यूज़ कर लिया है और हम देख सकते हो हमारा घोल अभी भी बहुत ज़्यादा थिक लग रहा है, तो हमें इसमें और भी पानी की ज़रूरत होगी। तो हमने यहाँ पे आधा कप पानी और यूज़ कर लिया है और इसी तरह से डालते हुए हम इसे मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे डेढ़ कप पानी हमने इसमें यूज़ किया है और आप देख सकते हो इस तरह का घोल हमारा बनके बिल्कुल तैयार हो गया है। बिल्कुल ऐसा ही घोल हमें बनाकर तैयार करना है। तो इस घोल को बनाने में फ्रेंड्स यहाँ पे डेढ़ कप के पानी का यूज़ हुआ है और आधा कप पानी हमारा बच गया है। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ कप पानी से ये घोल बनके बिल्कुल अच्छे से तैयार हो जाएगा। अब हम उसे साइड में रखेंगे, दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो दूसरी तरफ मैंने थोड़ा सा यहाँ पे हरी सब्जियाँ ली हैं जिसमें प्याज, टमाटर, गाजर, शिमला मिर्च, धनिया पत्ती और यहाँ पे ग्रीन चिली भी लिया है। सभी को मैंने छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है ताकि हम इजीली इसे चॉप कर सकें। तो यहाँ पे चॉपर लिया है मैंने, धनिया पत्ती को इस तरह से तोड़ कर डाल देंगे ताकि बहुत ही आसानी से ये इसमें चॉप हो जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे गाजर को ऐड कर देंगे और शिमला मिर्च ऐड कर देंगे, प्याज भी ऐड कर दिया है मैंने, टमाटर सभी को ऐड कर देंगे एक साथ ही और इसे हम चॉप कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपके पास चॉपर नहीं है तो आप मिक्सी में भी इसे डालकर बिल्कुल दरदरा सा ग्राइंड करके तैयार कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, चॉपर में बहुत ही आसानी से ये सारी सब्जियां बिल्कुल चॉप हो जाती हैं। तो यहाँ पे सब्जियों को हमें बिल्कुल इस तरह से ही कट करके तैयार करना है, बिल्कुल ऐसा ही चॉप करना है। अब हम क्या करेंगे, इन सभी सब्जियों को एक प्लेट में मैं निकाल लूँगी। तो यहाँ पे मैंने निकाल लिया है सभी सब्जियों को। अब हम क्या करेंगे, जो हमने गेहूं के आटे का घोल बना के रखा था, सभी सब्जियों को हम इसमें ऐड कर देंगे।
तो फ्रेंड्स, आप इसमें अपने पसंद के कोई भी सब्जियाँ यूज़ कर सकते हैं और जो भी सब्जियाँ आपको पसंद नहीं हो आप उसे स्किप भी कर सकते हैं। आप यहाँ पे पालक वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का आलू था जिसे मैंने ग्रेट करके यूज़ किया है। तो फ्रेंड्स, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप आलू डालना पसंद नहीं करते हो तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। मैंने आलू को ग्रेट करने के बाद अच्छे से वॉश कर लिया है ताकि इसका स्टार्च वगैरह निकल जाए। उसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूंगी और सभी को बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर दूंगी। तो आप देख सकते हो सब्जियों के साथ जो हमने गेहूं के आटे का घोल बना के रखा था वो बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है और बिल्कुल ऐसा ही बैटर हमें बनाकर तैयार करना है। और आप इसकी थिकनेस को भी देख सकते हो, ना ही हम इसे इससे ज़्यादा पतला रखेंगे और ना ही हम इससे ज़्यादा मोटा बनाकर तैयार करेंगे। तो ये देखिए हमारा घोल यहाँ पे बनके तैयार हो गया है। अब हम गैस की तरफ चलते हैं। दूसरी तरफ मैंने पैन गर्म होने के लिए रख दिया था और बिल्कुल एक चम्मच ऑयल हम डालकर पैन में अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। और जो हमने बैटर बना के रखा है, दो चम्मच बैटर हम इस तरह से पैन में डाल देंगे और हल्का सा इसे हम फैला देंगे। इसके बाद हम इसे ढक देंगे और ऊपर से हम इसे सिकने देंगे। उसके बाद हम इसे टर्न करेंगे। थोड़े टाइम में ही आप देख सकते हो फ्रेंड्स, ये ऊपर से ही बहुत अच्छे से सीख गए हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल स्प्रेड कर देंगे और इसे हम टर्न कर देंगे। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही सिंपल, इजी और बहुत ही हेल्दी सा नाश्ते की रेसिपी है। आप एक बार इस तरह से एक ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। बहुत सारी सब्जियों के साथ बनके तैयार होता है और बच्चों को भी ये बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो फ्रेंड्स, इसी तरह से अलट पलट कर बिल्कुल क्रिस्प होने तक इसे हम इसी तरह से सेक लेंगे और बिल्कुल दो बूंद तेल का ये नाश्ता बनके बिल्कुल तैयार है। तो फ्रेंड्स, आप भी इस तरह से एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और इसी तरह से करके हम सभी को यहाँ पर बनाकर तैयार कर लेंगे। बहुत ही सिंपल, इजी, क्विक सी रेसिपी है, खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। बहुत ही हल्का फुल्का सा नाश्ता है फ्रेंड्स। कभी भी मन हो कुछ ऐसा चटपटा खाने का तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनती है और ढेर सारी सब्जियों के साथ ये बनके तैयार होता है और इसका स्वाद भी बहुत ज़्यादा लाजवाब आता है। तो फ्रेंड्स, आप इसमें सब्जियाँ आप अपने पसंद के अनुसार ज़्यादा कम कर सकते हैं।
आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। और फ्रेंड्स, इसे बनाने में सिर्फ पाँच मिनट का समय लगता है। पाँच मिनट में ये रेसिपी बनके तैयार हो जाती है। मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ, आप देख सकते हो अंदर का टेक्सचर बहुत ही ज़्यादा ये सॉफ्ट बनते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मिलते हैं ऐसे ही नई रेसिपी के साथ नए वीडियो में। Okay, bye and take care friends.